हलो दोस्तों मैं कवेता आज आप सभी लोग के लिए एक बहुत ही स्पेशल सी रेसिपी लेके आई हूँ गर्मियों में ये बनाई जाती है और बहुत ही खुशी से खाई जाती है तो आज हम बनाने वाले हैं पानी वाले पकोड़े या कहिए पानी वाली फुल की मैं जब छ बड़ा फट ये हमारी पानी वाली पकोड़िया बनाना शुरू करते हैं तो इसी के साथ का विदास के चिन तड़का में आप सभी का स्वागत करती हूं उमीद करती हूं आप साविलों बहुत ही अच्छ से होंगे अपना ख्याल रख रहे होंगे सेहत मंद होंगे और अग कुटी हुए लाल मिर्च, भुना हुआ जीरा पावडर, इमली का पानी या इमली की चट्नी, काला नमग, हीन, हरी मिर्च, निम्बू, सोट पावडर और धनिय की हरी चट्नी जो कि हम घरों में नॉर्मली बनाते हैं तो सबसे पहले हम फूदीने और हरी मिर्च को दर दरा पीस लेंगे, अगर अपके पास धनिय की चट्नी नहीं है तो इसी से में आप धनिया पत्ती भी पीस लीजे, तो यह देखिए मैंने फटा फट इनका एक दरदरा पेस्ट जैसा बना लिया है, आप भी ऐसा ही कर लीजेगा, और इमली का पानी बनानी के लिए मैंने गरम प पानी भी तैयार हो चुका है, तो चलिए पहले पकोड़े बनाएंगे, इसके लिए मैंने लिया हुआ है बेसन, और इसमें डाल रही हूं नमक, स्वादा अनुसार, साथ में डाल देंगे कुटी हुए लाल मेर्च, और थोड़ा सा चाट मसाला, और इसी के साथ में डाल र बनाने के लिए बैटर बनाते हैं वैसा ही यह देखिए मैंने अच्छे से फेट लिया है, एकी साइड हाथ घुमाते हुए, एकी मिनिट के लिए फेटा है मैंने क्योंकि मैंने बेकिंग सोड़ा इसमें डाल रखा है, तो बेसन जो अच्छे से फेट चुका है तो चलिए इसके लिए पानी में डाल रही हूँ थोड़ा सा बेसन वाला बैटर जैसी में डालूंगे ऊपर की और आ जाएगा यानि के मारा बेसन अच्छे से फूल चुका है अगर यह नीचे बैठ जाता है तो बेसन प्लीज आप तो और फेटे जब तक कि वह फूल ना जाए तो अ और में यान और में डालूंगी साथ में डालूंगी ऑव युव श्वादा अनुसाल डाल कर में चाथ मैं ow ढया साथमे डाल देंगे हारीए लॏ आप भी अगर चाहें तो अपने घर में रखी हुई हरी धनिय की चटनी का इस्तमाल आप कर सकते हैं इसमें और आप में डाल दूँगे पुदीना और हरी मिर्च का दरदरा पेस्ट ये पानी बहुत ही चटपटा, तीखा, नमकीन और घटा बनता है तो आप अपने पानी की क सार फटा फट कर लेंगे, तो ये देखे हमारे पानी में कितना बढ़िया सा कलर आ चुका है, कितना दिखने में ये टेस्टी लग रहा है, तेम्टिंग लग रहा है, तो अब मैं इसमें डालूँगी निम्बू, क्योंकि ये थोड़ा खटा जादा पसंद किया जाता है, और सार्थ में थोड़े सी पूदीने की फ्रेश पत्टियां मैं इसमें तोड के डाल दोँगी, आप जाहें तो धन्यापती भी डाल सकते हैं, हरी मिर्च भी काटके डाल सकते है और चाहें तो प्याज के छले भी डाल सकते हैं, यहां पे हमारा पानी जो है वो तयार हो इतनी तल सकते हो तलने बस ध्यान रखिएगा कि वह अच्छे से फूल नहीं चाहिए और यहां पर मैंने फ्लेम को मीडियम रखा हुआ है तो आप देख पा रहे होंगे कि जो पकॉडिया है कितने अच्छे से फूल रही है एकदम बड़ी सी हो गही है अपने साइज से तो ब बहुत जादा मैं इसे फ्राइ नहीं करूँगी अधरवाज यह ऊपर से थोड़े से रफ हो जाएंगे या टाइट हो जाएंगे यहां पर मैंने इन्हे निकाल लिया है क्योंकि यह हो चुके हैं यह एकदम हलकी फुल के सुनहरे रंगी हमारी बेसम की जो पकॉडिया है व अधर तक यह पक चुकी है अंदर तक इसके जालिया आ चुकी है यानि कि यह बहुत ही जादा सॉफ्ट है मैं आपको और भी पकॉडिया एक बार प्रेस करके दिखा रही हूं तो ठीक ऐसी ही पकॉडिया बनाएगा तो पानी में जाके यह बहुत ही मस्त लगेंगी और जै उन प्रिक से पानी ओ पी नहीं पाएंगी, एक दूसरे के वेट से वो टूप के पानी में ही भिखर जाएंगी और इसी के साथ मेंने हलका हलका प्रेस करुच पानी के जल जीरा वाला पानी एं मैं फो भी डाल रही हूं तो अब हम ठाकओडिय pię 15-25 मिनिट के लिए के लिए 12-15 मिन्ट हो चुके हैं फड़ा फड़ा आप लोगों के लिए सॉविंग करती हूं इन पानी वाले पकोड़ों के तो यह देखिए मैं यहां पर फड़ा फूलकिया आप लोगों के लिए सॉफ कर रही हूं और इसे थोड़ा सा और सुंदर दिखाने के लिए टंटिंग मनान कि देखे हलका सच हुआ मैंने इसे और ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया तो ठीक इसी तरीके से आप भी अपने पानी के पकोड़े बनाइए और उनका स्वाद लीजिए उन्हें दूसरों को भी खिलाइए आप चाहें तो इसे आराम से दो दिन तक फ्रिज में रखके कर सकते हैं मैं ऐसा ही करती हूँ मैं बनाती हूँ और दो से तीन दिन तक फ्रिज में रखके मैं इसका इस्तमाल करती हूँ ठंड़ ठंड़ इनको खाते हैं हम लोग उसमें ध्यान रखेगा कि हर पकोड़ी को आप जादा ना छुए अधर वह पानी में बिखर सकती है कम प सब्सक्राइब करें और बल आइकन प्रेस करें मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए